Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video we will do question number 5 of chapter 10 angles and worksheet 1. ठीक है, मैंने यहाँ पर ऊपर लिखा नहीं है कि कौन सा है, लेकिन ये आपका क्वेश्चन 5 है Worksheet-1 का चैप्टर नंबर 10। ठीक है, अब आप यहाँ पर देखें, वो आपको थंबनेल में भी आप देख लोगे, वहाँ से भी पता चल ही जाता है। आप थंबनेल ही चेक करते हैं पहले तो। अब आप यहाँ देखिए, write another name for the following angles in the figure. आपको यहाँ पर एक ये फिगर बनाकर दी हुई है, आपकी बुक में भी सेम है, मैं बुक में से मैंने यहाँ बना ली है। अच्छा, एक बच्चों को यहाँ पर देखो कंफ्यूजन क्या होती है कि मैम ये जो क्वेश्चन है, क्या ये फिगर हमें अपनी कॉपी पर बनानी है और उसके बाद हमें क्वेश्चन करने हैं। अब मैं आपको यहाँ बता दूँ कि ये वाले जो क्वेश्चन है मैं अपने स्कूल में अपनी क्लासेस में ये बुक पर ही करवाती हूँ। ठीक है, क्योंकि बच्चों के लिए फिगर बनाना कॉपी पर थोड़ा सा आसान नहीं होता है, तो ये वाले क्वेश्चन मैं तो बुक पर ही करवाती हूँ। ठीक है, जो, अ, मोस्ट ऑफ आप यहाँ पर देखेंगे कि इससे पहले भी जो मैंने क्वेश्चन कराए हैं बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, जहाँ आपके ड्रॉ करने वाले आते हैं, एंगल को आप ड्रॉ करते हैं, वो मैं कॉपी पर करवाती हूँ, और ये वाला जो पार्ट है ये मैं बुक पर ही करवा देती हूँ, क्योंकि वहाँ से थोड़ा सा जब हम क्लास में जाते हैं तो टाइम भी सेव हो जाता है वहाँ पर, क्योंकि आपके च-, अ, सिलेबस बहुत लेंथी होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 5। आपको ज-, अ, देखिए, आप यहाँ पर मेरी वीडियो से हेल्प तो ले रहे हैं, लेकिन मेनली तो आपको जो आपके स्कूल का जो टीचर है आपको वही पढ़ा रहा है। ठीक है, वहाँ से मीन्स आपको थोड़ा बहुत कुछ डाउट रह जाता है, या फिर मान लीजिए आपने क्लास नहीं अटेंड की है तो उस टाइम पर आप मेरी वीडियोस देख के थोड़ी हेल्प ले सकते हैं। ठीक है, तो इसमें मैं आपको यहाँ पर ये बताऊंगी, इस, अ, जैसा आपका टीचर कहेगा, अगर आपका टीचर कहे कि बुक पर करो तो आप बुक पर करो, अगर आपका टीचर कहता है कि आपको नोटबुक पे करो तो नोटबुक पे। मैं अगर मेरे स्कूल के बच्चे हैं मैं उनको बोलूँगी कि आप इसको, अ, बुक पर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अब हमारा क्वेश्चन है write another name for the following angles in the figure. ये जो आपको फिगर दी हुई है आपको क्या करना है, राइट अनदर नेम। जैसे यहाँ पर उन्होंने बोला एंगल 1, इस एंगल 1 का आपको नेम बताना है कि इसका और दूसरा क्या नेम रखा जा सकता है। ठीक है, अब मैं यहाँ पर पहले आपको एक प्लेन पेपर पर बताऊंगी कि एंगल के कैसे नेम रखे जा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखें, अ, मैंने यहाँ पर, मैं पहले यहाँ पर एक एंगल बना देती हूँ। कोई भी ये मैं, ये मीन्स आपकी बुक का क्वेश्चन नहीं है, ये सिंपल मैं वैसे, वैसे आपको समझा रही हूँ सिर्फ। ठीक है, जैसे ये एंगल तो मैंने ड्रॉ कर लिया। ठीक है, अब इसको, अ, यहाँ पर ऐसे आर्क भी लगी होती है। ठीक है, आप अगर देखो सिंपली आप इसका एक ऐसे नेम रख सकते हो कि जैसे आप, आप इसको स्मॉल लेटर से कह दो कि एंगल ए। ठीक है, सिंपल इतना। तो आप इसको क्या कहोगे, एंगल ए। ये भी, ये भी इसको प्रेजेंट करने का एक तरीका है, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो एक आप यहाँ पर पॉइंट ले लो ओ, यहाँ पर आपने एक पॉइंट लिया उसको आपने नेम दिया ए, यहाँ पर आपने एक पॉइंट लिया उसको आपने नेम दिया बी, ठीक है। आप इसका नेम दे सकते हो एंगल, एंगल ए लिख दो वो भी ठीक होगा, वो भी करेक्ट है, ठीक है। या फिर इसका दूसरा नेम क्या रख सकते हो, आपका एंगल देखो यहाँ ये एंगल बना हुआ है, जब भी आप एंगल का नेम लिखते हो तो सबसे पहले तो एंगल का सिंबल बनाना है। और आप जब भी आप ऐसे देखो जैसे यहाँ पर ए है, ओ है और बी है, आप इसको ये नहीं कह सकते, आप इसको बीच में से कभी भी स्टार्ट नहीं कर सकते हो। अगर आप यहाँ एंगल की जो आर्म्स हैं अगर आप उनकी हेल्प से करते हो तो आपको यहाँ से स्टार्ट, या तो ए से जो लास्ट में पॉइंट होता है, जो आपकी आ, ये जो रे है इसके ऊपर जो पॉइंट आता है यहाँ पर, ये आपका ए है तो आप इसका नाम लिखोगे A O B, angle A O B, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। कभी भी कोमा मत लगाना यहाँ पर, ये लिख दो या फिर एंगल यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, B O A, B O A, ठीक है। ये, ये भी ठीक है, इनमें ये तीनों ही ठीक है, आप जो भी लिखोगे तीनों ही आपके ठीक माने जाएंगे, ठीक है। कई बार आपका यहाँ पर ऐसे लिखा जाता है जैसे वन लिख दिया, ठीक है, मीन्स मान लो यहाँ पर ए लिखा ही नहीं, आपका ऐसे वन करके दिखा दिया, तो आप इसको एंगल वन भी नेम दे सकते हैं, ठीक है। इसके बहुत सारे तरीके हैं, मैंने आपको सभी बता दिए, ठीक है, ये हो गया। और कई बार ऐसा होता है यहाँ पर जैसे सिर्फ पी लिख दिया, ठीक है, और कुछ ही नहीं दिया, सिर्फ इस पॉइंट का नेम रख दिया पी और कुछ भी नहीं दिया, तो आप इसको कहोगे एंगल पी, ठीक है। ये मैंने आपको सारा बता दिया है। अब इसकी हेल्प से हम अपना क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन में देखो क्या है कि जो एंगल वन है आप इसको दूसरा क्या नेम दे सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर इसका लिख रही हूँ एंगल वन का हम और क्या नेम रख सकते हैं, यहीं पर लिख देती हूँ, इक्वल का सिंबल लगा दो, एंगल, एंगल वन आप देखिए कहाँ पर है, ये रहा वन, ठीक है। ये आपके कौन कौन सी रे से बना है, एक तो आपकी ये ए बी है, ठीक है, एक तो ये वाली है, ठीक है, और दूसरी कौन सी है, ये आपकी ये वाली है, ठीक है। मैंने आपको एक बार दिखा दिया, इस, ये इस एंगल की बात हो रही है, ठीक है। तो आपका यहाँ से कै-, कैसे होगा एंगल, आप एक चीज़ और यहाँ से देखें कि ये जैसे यहाँ पर ये आर्क होती है, ये किस किस को टच कर रही है, यहाँ पर एक तो इसको टच कर रही है, ये जो लाइन सेगमेंट है इसका नेम क्या है ए बी, ठीक है, और एक इसको टच कर रही है, इसका नेम क्या है बी से स्टार्ट होकर पॉइंट जी तक, इस पॉइंट का नेम है जी, तो हम इसका नेम क्या रखेंगे ए बी जी, ठीक है। आपका एंगल ये होता है, ठीक है। यहाँ से मैं आप यहाँ से इसको ऐसे छुपा देती हूँ, चलो ठीक है। अभी तो आपको दिख रहा होगा ना एक एंगल बना हुआ, ठीक है, और इसको तीन उस पर कौन से लेटर लिखे हुए हैं, यहाँ पर ये ए, ये बी और ये नीचे जी, तो क्या आएगा ए बी जी, तो इसका नेम हम रख देंगे ए बी और जी। नेक्स्ट है ए एफ जी। अब आप देखो ए एफ जी कहाँ पर है, ए एफ और जी, ए यहाँ पर है, एफ यहाँ पर है और जी है, ठीक है। मीन्स इसकी बात हो रही है ए एफ जी, मीन्स एक तो ये वाले और एक ये वाला। मेरी पेंसिल थोड़ी बड़ी है, आप ये मत सोचना कि मैं वहाँ की तो पेंसिल बाहर निकल गई है, ठीक है। वो सिर्फ मैं आपको एंगल बता रही हूँ, इस एंगल की बात हो रही है कि यहाँ पर इस पॉइंट पर कौन सा एंगल बना हुआ है, ठीक है। तो ए एफ जी किस क्या है, फोर नेम है उसका, ठीक है, एंगल फोर, यहाँ पर इसका नेम क्या है, फोर। नेक्स्ट है हमारे पास एंगल टू। अब आप देखो एंगल टू कहाँ बना हुआ है, ढूंढो उसको, ये रहा टू, ठीक है। ये देखो ये टू, ये जो इसकी आर्क है वो किस किस को टच कर रही है, ये आर्क किस किस को, एक तो यहाँ पर इसको कट कर रही है, ये इसका नेम क्या है, जी ई, ठीक है, और ये एक इसको टच कर रही है, इसका नेम क्या है, ई डी। अब आप इसका नेम देखो, ये वाला एंगल है, यहाँ पर ऐसे और ऐसे, ये वाला, इस एंगल की बात हो रही है, ठीक है। ये जो यहाँ पर ये एंगल बन रहा है, तो इसका नेम कहाँ से स्टार्ट होगा, जी से स्टार्ट हुआ है जी, फिर यहाँ पर नीचे वाला पॉइंट और फिर लास्ट में डी, तो क्या बनेगा, जी ई डी, ठीक है। जी ई डी लिख दो या फिर डी ई जी लिख दो, दोनों ठीक होंगे, ठीक है, दोनों तरफ से पढ़ सकते हैं। तो हम इसका लिखेंगे जी ई डी या फिर D E G, D E G ये लिख दो, ठीक है। या फिर आप इसका अगर यहाँ पर जी ई डी दोनों लिखोगे, दोनों ठीक है, आपका एक भी नंबर कट नहीं होगा, सेम बस ये लिखना है, ठीक है। आप डी ई जी पढ़ लो, लो या फिर उल्टा जी ई डी पढ़ लो, एक ही बात होती है। एंगल फाइव, ठीक है। अब एंगल फाइव आप देखो, एक ये बहुत, क्योंकि इसमें ये ही इसका ऐसा पार्ट है जिसमें बहुत गलती करते हैं बच्चे। अब आप देखो एंगल फाइव की बात हो रही है, अब ये यहाँ पर फाइव लिखा हुआ है ना, मीन्स ये वाली आर्क, ये जो आर्क है ये फाइव को शो करती है, ठीक है। यहाँ पर ये आपका एंगल, ये वाला रीजन, ठीक है। तो ये आप, आप यहाँ देखो, ये यहाँ जाके तो इसको टच किया, इस वाले को, ठीक है। मैं यहाँ पर ये पेंसिल रख देती हूँ यहाँ से, ठीक है। एक तो ये और एक इसने यहाँ पर इसको ऊपर यहाँ पर ये वाला, ठीक है। सिर्फ इतना ही है आपका एंगल, ठीक है, सिर्फ इतना ही है, ठीक है। यहाँ पर ऐसे आप ये देखिए, ये फाइव है, सिर्फ यहीं जाके ख़त्म हो गया, उसके बाद तो एंगल थ्री शुरू हुआ है, ठीक है। आपको एंगल फाइव बताना है, तो यहाँ पर एक तो ये वाली है, इसको ये क्या होगा, इससे स्टार्ट हुआ है ई जी डी, ठीक है। ये आपका बन जाएगा ई जी डी या फिर डी जी ई उल्टा, ठीक है। यहाँ ऐसे इन दो से मिलके बना है, ठीक है, मैंने आपको कई मैं आपको यही बार बार रिपीट कर रही हूँ क्योंकि ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अब जो आपकी हायर क्लासेस होंगी वहाँ पर भी यूज़ होगा। आप ये देखो, ये वाली, ये जो आपकी यहाँ पर ये लाइन है ये यूज़ नहीं हुई है ये वाला एंगल बनाने में, ठीक है। तो या तो आप इस वाली रे से स्टार्ट कर लो या इस वाली रे से, किसी एक रे से स्टार्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर रही हूँ, D G E, D G E, D G E, ये फाइव है। नेक्स्ट है बी जी डी। अब आप देखो, अच्छा एक इम्पोर्ट, एक और बहुत है, ये बहुत अच्छी चीज़ है जो मैं आपको बता रही हूँ। आप ये देखो B G D, B G D, B G D, ये मीन्स यहाँ एक तो बी जी है, ठीक है, यहाँ से बी जी और उसके बाद जी डी, जी डी मतलब ये, ठीक है, यहाँ पर ये वाला एंगल, इस एंगल की बात हो रही है। अब आपको याद रखना है, आपको जो भी आपका एंगल बनता है वो बीच वाले पॉइंट पर बनता है, ठीक है, मतलब यहाँ पर इस जी पर, तो जी आपका यहाँ आया हुआ, ठीक है, यहाँ पर आपको देखना है कि यहाँ पर कौन सा बना है इस पॉइंट पर, इन दो आर्म्स या फिर इन दो रे की हेल्प से, तो इन दो की हेल्प से क्या बना है, एंगल थ्री, ठीक है, एंगल थ्री, ठीक है। मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं आपको इसको अच्छे से समझा पाऊँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ठीक है, क्योंकि कमेंट करने से ही हमें पता चलता है कि बच्चों को समझ आया है या नहीं आया है। कमेंट करें, बताएं, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.